ना दिन में चैन ना रात में आराम, सुबह शाम सिर्फ तेरा ही नाम। हाय दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त sandeep maurya और आप देख रहे हैं संदीप बॉलीवुड। जैसा कि आपने शायरी से ही अंदाज़ा लगा लिया होगा, इसलिए लगा लिया होगा क्योंकि बहुत देर हो गई मैं मानता हूं आज रिव्यू बनाने में, क्योंकि मैं अपने थोड़े काम में बिजी था। तो ज़्यादा देर ना करते हुए बताता हूं, मैं यहां पे आया हूं हिमेश जी के नए गानों को रिव्यू करने और ये गाना गाया है salman ali ने। माने कि वीडियो में देखिए कैसे बाहें आए समेट के पूरा दम लगा दिया है। लेकिन अब हम लोग इस गाने का सच्चा रिव्यू करेंगे, ऑडियो वीडियो सबको बारीकी से रिव्यू करेंगे, देखेंगे कि क्या ये गाना सच में ब्लॉकबस्टर हो पाएगा, क्या इस गाने में वो बात है। तो ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं इस गाने का रिव्यू। तो आइए हुजूर, चढ़ाते हैं हम आप पे अपने इस वीडियो का सुरूर। जी हाँ दोस्तों, शुरू करते हैं इस गाने का रिव्यू। सबसे पहले मैं इस गाने के बारे में बता दूं, इस गाने का नाम है tumheinn apna banaana hai और इस गाने के music director lyric director himesh reshammiya ji हैं और इसके सिंगर salman ali हैं। आपको पता होगा कि salman ali जब भी आते हैं, himesh में मेलोडीज जब भी कभी-कभी फंस जाता है, व्यूज़ गिरने लगते हैं, तो salman ali या सवाई भट्ट, यही दो उनके ट्रम्प कार्ड हैं जो कि आके उनके व्यूज़ को बढ़वा देते हैं। और यही इस बार हुआ है और मुझे लगता है होगा भी, क्योंकि ये गाना जब मैं वीडियो बना रहा हूँ इतनी जल्दी चौंतीस नंबर पर ट्रेंड करने लगा है। salman ali ने बखूबी इस गाने को गाया है और मैं बता दूं कि इस गाने की शायरी से स्टार्टिंग होती है, ये शायरी काफ़ी हार्ट टचिंग है। हिमेश जी ने छोटी शायरी रखी, मुझे छोटी शायरी अच्छी लगती, दो लाइनों में बहुत कुछ कह दिया, हर बार के तरीके दिल से हिमेश जी ने बोला है और शायरी की मिक्सिंग भी इस बार बहुत अच्छी हुई है। और उसके बाद आपको सुनाई देगा गिटार का भीना भीना सा पीस, माने कि जिन्होंने भी गिटार बजाया है दिल से बजाया है। अब इनका गिटार देखिए बजा रहे हैं, डूब के बजा रहे हैं, इसको कहते हैं सोलफुल म्यूज़िक। ओवरऑल पहले मैं म्यूज़िक की बात कर लेता हूँ जब गिटार की बात आई है। ओवरऑल मुझे म्यूज़िक बहुत अच्छा लगा, इसकी मिक्सिंग मास्टरिंग जो म्यूज़िक अरेंज किया है बहुत ही खूबसूरत है। बहुत दिन बाद कोई म्यूज़िक मुझे इतना अच्छा लग रहा है, माने कि बहुत ही अच्छा काम किया है। इसको कहते हैं, इसमें आपको जल्दबाजी नहीं दिखेगी, रियल म्यूज़िक लगेगा, दिल से दिल तक जा रहा है। और यार मैं बताऊं, आप जब भी स्थायी खत्म हो गया, अंतरा खत्म होगा, जो फिलर्स म्यूजिक के डाले गए हैं ना यार, माने कि जादूगर का काम कर दिया himesh reshammiya जी ने। जिस बंदे ने फ्लूट बजाया, जो फ्लूट का पार्ट आया फिलर्स का, बहुत खूबसूरत है। गिटार भी बहुत अच्छा बजाया गया है। ओवरऑल बहुत ही अच्छा म्यूज़िक इन्होंने बनाया है इस बार और ये म्यूज़िक काफ़ी अच्छा म्यूज़िक है। और आप सुनेंगे ये गाना भी आपको लगेगा यार इस समय में ऐसा गाना आ रहा है, नाइन्टीज़ टाइप का फील थोड़ा बहुत देगा, बहुत ही खूबसूरत गाना है। और मैं बताऊं कि जैसे ही गिटार का पीस ख़त्म होगा उसके बाद salman ali की अब मैं आवाज़ की बात करता हूं। बंदे ने जो आलाप दिया है यार, मैं तो गा के भी नहीं बता सकता, जिस रेंज में आलाप गाया है लगता है सीधा ऊपर तक आलाप जा रहा है, रब से बात कर रहा है, दिल से दिल तक आवाज़। इसको कहते हैं सच्चा गायक। उसने देखिए उसके एक्सप्रेशन देखिए चेहरे के, कि गाने को फील करके गा रहा है और पूरा जस्टिफाई किया है salman ali ने हिमेश जी के म्यूज़िक और लिरिक्स के साथ उस गाने को फील करके गाना बहुत बड़ी बात है। आपने और भी सिंगर्स को देते हैं, देखे होंगे, मैं झूठ नहीं बोलूँगा, दानिश को देखा होगा, वो भी अच्छा गाते हैं, लेकिन जब वो गाना गाते हैं लगता है ओवर एक्टिंग कर रहे हैं। लेकिन salman ali में आपको ये चीज़ नहीं दिखेगी। आप देखिए वो भला ही बाहें चढ़ा रहे हैं या एग्रेशन में गा रहे हैं, वो रियल एग्रेशन उनके अंदर लग रहा है, लग रहा है सच में उनको कोई छोड़ के गया है जो अपना प्यार वो जता रहे हैं इस गाने के जरिए। जिस तरीके से उन्होंने गाने को जस्टिफाई किया है ना यार, माने कि दिल से दिल तक बंदे ने दिल चीर कर रख दिया है। आप फिर सुनेंगे salman ali की वॉइस, तुम्हें दिल में बसाना है, तुम्हें अपना बनाना है। आप सुनिए इस गाने के एक एक श्रुति, एक एक स्वर आप फील करिए, माने कि आप सिर्फ आंख बंद करके इस गाने को सुनिए, लगेगा कि आप सच्चे आशिक के दर्द को महसूस कर रहे हैं। और मैं कहूँगा इस गाने को आप देखिए भी, मैं बहुत ही कम गाने himesh melodies के होता हूँ जो मैं बोलता हूँ कि आप देखिए इस गाने को, देखिए salman ali की एक्टिंग देखिए, जो दर्द वो फील कर रहे हैं उनके चेहरे के एक्सप्रेशंस देखिए, चार चांद लगा दिए हैं इस गाने में। ओवरऑल मुझे इस गाने का म्यूज़िक भी बहुत अच्छा लगा है, बहुत दिनों बाद बहुत अच्छा म्यूज़िक himesh melodies का आया है, क्योंकि मैं सच्चे रिव्यू देता हूँ। अब हम बात करते हैं लिरिक्स के। लिरिक्स himesh reshammiya जी तो लिरिक्स के भी मास्टर होते जा रहे हैं, माने कि आप देखिए दोनों अंतरे काफ़ी खूबसूरत हैं। आपने कभी किसी से प्यार किया होगा या कुछ कहना चाह रहे होंगे तो ये गाना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जस्टिफाई करेगा। आप किसी को भी अपना प्यार जाहिर करना चाह रहे हैं तो ये गाना सुना दीजिए, बाकी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। मैं गारंटी लेता हूँ आपकी फीलिंग्स इसमें निकल के आएंगी अगर आपने किसी से सच्चा प्यार किया है तो। तो लिरिक्स भी बहुत ही अच्छी हैं। और लेकिन मुझे इस गाने में कमी लगी, मैं सच्चाई बोल रहा हूँ, कमी ये लगी, देखिए himesh melodies इतने अच्छे लेवल पे काम कर रहा है, दिन पर दिन अच्छा होता जा रहा है, लेकिन वीडियो पे मैं देख रहा हूँ कोई ज़्यादा वर्क नहीं कर रहा है। वो तो salman ali ने अपनी एक्टिंग के दम पे वीडियो थोड़ा अच्छा दिख रहा है, लेकिन मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा himesh melodies को, प्लीज़ सर बहुत टाइम हो गया, अपने वीडियो फॉर्मेट को चेंज कर दिए, वही घिसा पीटा स्टाइल आपका आता है, वही बैठे हुए हैं, वही सब म्यूज़िक लोग बजा रहे हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो वीडियो को क्रिएटिव बना सकते हैं। आजकल तो छोटे छोटे यूट्यूबर्स भी बनाते हैं, तो आप लोग क्यों नहीं कर रहे हैं सर? जो भी आपके वीडियो बना रहा है, जो भी डायरेक्ट कर रहा है, मैं उसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो में एटलीस्ट कुछ ना कुछ तो क्रिएटिव माइंड आप लगा सकते हैं, जैसे ऑडियो बूथ बना सकते हैं, जैसे रियल में सिंगर्स लोग गाते हैं उसमें जाके हेडफोन लगा के ये सब दिखा सकते हैं, कुछ तो आप क्रिएटिव कीजिए, क्योंकि यही रीज़न था जो himesh melodies के रिव्यू गिर रहे हैं। देखिए कोई भी चीज़ को अगर हम रिपीटेटिव में देखेंगे तो लोग बोर होने लगेंगे, तो मेरा सजेशन है himesh melodies को कि वीडियो में इनको इंप्रूवमेंट करना चाहिए। I hope बहुत जल्द आप लोग करेंगे भी, क्योंकि आपको पता है sandeep maurya दिल से चाहता है कि himesh melodies इंडिया नहीं माने कि वर्ल्ड का नंबर वन चैनल बने, और मुझे लगता है कि आप लोग मेरे इस पॉइंट को नोट करेंगे। ओवरऑल ये गाना मुझे अच्छा नहीं बहुत अच्छा लगा।
और आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और जो जो भी salman ali के फ़ैन हैं वो भी नीचे कमेंट करके बताएं किसकी विश पूरी हुई, और अभी आप और कौन से सिंगर्स को गाना देखना चाहते हैं नीचे कमेंट करें और आपकी विश ज़रूर पूरी होगी। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस समय वीडियोज़ में रेगुलर नहीं बना पा रहा हूं बिकॉज मैं वैसे भी टेंशन में हूँ। सैंडरॉक स्टूडियो मेरा हैक हो गया, लेकिन उसको गूगल की एक्स्ट्रा लेयर सिक्योरिटी मिली हुई है, तो मेरा चैनल वापस आ चुका है। धीरे धीरे मैंने फॉर्मेलिटीज़ सारी कर दी हैं, बहुत जल्द पूरा एक्सेस मिल जाएगा। और हम लोग एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पर वर्क कर रहे हैं। ये प्रोजेक्ट माने कि हिमेश जी को ही डेडिकेटेड है और सारे हिमेश फैंस को डेडिकेटेड है। मैं दावा करता हूं कि ये प्रोजेक्ट आपके दिल तक जाएगा और जैसे ही एक्सेस पूरा मिल जाएगा बहुत ही जल्द मेरे भी बैक टू बैक गाने आ जाएंगे सैंडरॉक स्टूडियो पे। अगर आपने नहीं सब्सक्राइब किया तो जाके उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू सो मच आपकी गुड विशेष के लिए जो मेरा चैनल मुझे वापस मिल गया है। जय माता दी, जय हिंदुस्तान, लव यू ऑल।